पहला क्वेश्चन है, चट्टानी मक्खी है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, देखिए और बताइए इसमें से चट्टानी मक्खी कौन सी होगी। तो ऑप्शन सही होगा इसका C, Apis dorsata. Apis dorsata चट्टानी मक्खी होती है और चट्टानी मक्खी का वैज्ञानिक नाम है एपिस डार्सेटा। और ये प्रायः चट्टानों तथा विशाल वृक्ष के तनों के नीचे कॉलोनियां बनाते हैं। चट्टानों के नीचे और जो बड़े-बड़े से वृक्ष होते हैं उसके तनों के नीचे कॉलोनियां बनाते हैं, जहां पर आमतौर पर मनुष्यों का पहुंचना संभव नहीं होता है, वहां पर ये कॉलोनी बनाते हैं और रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपिस इंडिका की रानी, श्रमिक और ड्रोन को वयस्क बनने में समय लगता है क्रमशः। यानी रानी मक्खी, श्रमिक और ड्रोन ये कितने कितने दिनों पर वयस्क बन जाते हैं, मैच्योर हो जाते हैं। तो जो रानी मक्खी होती है ये 16 दिनों में वयस्क बन जाती है और जो श्रमिक मक्खी होती है ये 21 दिनों में वयस्क बनती है और जो ड्रोन मक्खी होती है ये 24 दिनों में वयस्क बन जाती है। इस तरह से ऑप्शन सही होगा पहला 16 दिन, 21 दिन और 24 दिन। मधुमक्खी निवह में पुंधुप उत्पन्न होते हैं। पुंधुप यानी नर, नर को ड्रोन भी कहते हैं। तो मधुमक्खी निवह में नर या ड्रोन उत्पन्न होते हैं। किससे उत्पन्न होते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर क्या होगा? बी वाला सही होगा, अनिषेचित अंडों से नर उत्पन्न होते हैं या ड्रोन उत्पन्न होते हैं। आपको बता दें कि मधुमक्खी की कॉलोनी में तीन प्रकार के सदस्य होते हैं। एक तो रानी जिसे क्वीन कहा जाता है, दूसरा श्रमिक जिसे वर्कर्स बोला जाता है और तीसरा नर जिसे ड्रोन बोला जाता है। इनमें ड्रोन का निर्माण रानी द्वारा दिए गए अनिषेचित अंडों से होता है, जबकि अन्य दोनों निषेचित अंडे से विकसित होते हैं। यानी रानी और जो श्रमिक होता है वो निषेचित अंडे से विकसित होता है, जबकि जो नर है, जो ड्रोन है, ये अनिषेचित अंडे से विकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खी समाज में श्रमिक होते हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन सही होगा सी, मधुमक्खी समाज में श्रमिक बंध मादा होते हैं। बंध मादा। मधुमक्खी की कॉलोनी में मैंने आपको बताया कि तीन पाए जाते हैं सदस्य, ड्रोन, रानी और श्रमिक। जो ड्रोन होता है, जो नर होता है, ये जनन योग्य नर होता है, जनन करने के लिए होता है। और जो रानी होती है ये जनन योग्य मादा होती है। और जो श्रमिक होते हैं, वर्कर्स होते हैं, ये बंध मादाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परजीवी बधियाकरण पाया जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा जिसमें परजीवी बधियाकरण पाया जाता है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, सैकुलिना में। सैकुलिना में परजीवी बधियाकरण पाया जाता है। आपको बता दें कि यह अपने पोषद पर इस तरह से प्रभाव डालता है कि उसके जनन अंग या तो होते ही नहीं या फिर अल्प विकसित हो जाते हैं या कह लीजिए कि पूरी तरह से नष्ट हो जाते हैं। और इस क्रिया को ही परजीवी बधियाकरण कहा जाता है, यानी जिस पर रहता है उसका क्या करता है कि बिल्कुल उसके जो जनन अंग होते हैं वो नष्ट ही हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं या अल्प विकसित हो जाते हैं। इसी को परजीवी बधियाकरण बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीत ज्वर का स्थानांतरण होता है। टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था कि पीत ज्वर का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, पीत ज्वर का स्थानांतरण मादा एडीज मच्छर के द्वारा होता है। आपको बता दें कि अधिकांशतः मादा मच्छर रोगवाहक होते हैं, चाहे वो मादा एनाफ्लीज हो, चाहे मादा एडीज हो, चाहे मादा क्यूलेक्स मच्छर हो, जो अधिकांशतः मादाएं होती हैं ये रोग की वाहक होती हैं और ये काटने पर रोग के कारक को रुधिर में स्थानांतरित कर देती हैं, रुधिर में बहा देती हैं। जैसे मादा क्यूलेक्स फाइलेरिया का होता है, मादा एनाफिलीज मैंने आपको बताया था मलेरिया का होता है, ऐसे ही मादा एडीज डेंगू, पीत ज्वर तथा चिकनगुनिया का वाहक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण क्रस्टेसिया का डिंभक होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, नोप्लियस। नोप्लियस साधारण क्रस्टेसिया का डिंभक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टसर रेशम कीट है। टसर रेशम कीट कौन सा होगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये दो बार क्वेश्चन पीजीटी में पूछा गया, 2003 में और 2009 में, यानी छह साल बाद फिर से घुमाकर पूछा गया। टसर रेशम कीट है कौन सा होगा? ऑप्शन सही होगा पहला, एंथेरिया माइलिटा। एंथेरिया माइलिटा टसर रेशम कीट होता है। आप लोगों को बता दें कि बिल्कुल इसी तरह से अटैकस अटलस फगारा रेशम कीट होता है, अटैकस अटलस फगारा रेशम कीट होता है। और एंथेरिया आसामेसिस होता है जो मूगा रेशम होता है, मूगा रेशम। बॉम्बेक्स मोरी जो होता है मलबेरी रेशम होता है, बॉम्बेक्स मोरी मलबेरी रेशम। और अटैकस रिसिनी एरी रेशम होता है, अटैकस रिसिनी एरी रेशम। तो कोई भी पूछा जाए, यहाँ पर टसर रेशम पूछा गया था, टसर रेशम क्या मैंने बताया, एंथेरिया माइलेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फगारा रेशम बनता है कोकून से। चार ऑप्शन दिए गए हैं, किसके कोकून से फगारा रेशम बनता है? तो अभी मैंने आप लोगों को बताया कि जो अटैकस अटलस है, ऑप्शन सी वाला है, ये फगारा रेशम बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मकड़ियां तथा बिच्छू सम्मिलित किए गए हैं किस वर्ग में? मकड़ियां और बिच्छू संघ आर्थ्रोपोडा के एरेक्निडा वर्ग में रखे गए हैं। इसका मतलब ऑप्शन से होगा पहला, आर्थ्रोपोडा के एरेक्निडा वर्ग में रखे गए हैं। और आपको बता दें कि इसमें श्वसन बुक लंग्स या ट्रैकी द्वारा होता है। बुक लंग्स के द्वारा श्वसन होता है या ट्रैकी के द्वारा होता है। कभी पूछ लिया जाए कि इनमें श्वसन कैसे होता है तो बताएंगे बुक लंग्स के द्वारा होता है या ट्रैकी के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मकड़ियों का उत्सर्जी उत्पाद होता है। मकड़ियों का उत्सर्जी उत्पाद क्या होता है, उसका नाम क्या है? पीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो मकड़ियों द्वारा उत्सर्जी उत्पाद मुख्य रूप से ग्वानीन होता है। ग्वानीन, इसका मतलब ऑप्शन से होगा पहला वाला। और ये जो पदार्थ होता है उत्सर्जी उत्पाद, ये जल में अघुलनशील होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रक्त गुहा देखने के लिए आप किस जानवर को चुनेंगे? रक्त गुहा को देखना है तो आप किस जानवर को चुनेंगे? चार ऑप्शन दिए गए हैं, जल्दी से सोचिए और बताइए। टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, सेंटीपीड। सेंटीपीड में रक्त गुहा आप आसानी से देख पाएंगे। आपको बता दें कि हीमोसील गुहा अथवा इसी को रक्त गुहा कहा जाता है। ये आर्थ्रोपोडा और मोलस्का संघ के जंतुओं में पाई जाती है। जो रक्त गुहा होती है या हीमोसील गुहा होती है, किसमें पाई जाती है? आर्थ्रोपोडा और मोलस्का संघ के जंतुओं में। सेंटीपीड आर्थ्रोपोडा संघ का एक जंतु है और इसमें वास्तविक देह गुहा यानी बॉडी कैविटी अत्यधिक छोटी होती है और देह गुहा में रुधिर भरा रहता है, उसे ही हीमोसील कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैलपीघियन नलिकाएं हैं। मैलपीघियन नलिकाएं क्या कार्य करती हैं या क्या होती हैं? ऑप्शन सही होगा इसमें डी, कीटों के उत्सर्जी अंग होते हैं मैलपीघियन नलिकाएं। मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था कि मैलपीघियन नलिकाएं कीटों के उत्सर्जी अंग होते हैं और ये कीटों के विशेष लक्षण हैं। ये महीन अशाखित नलिकाएं होती हैं और इनका एक सिरा रुधिर में तैरता रहता है जो कि रुधिर से उत्सर्जी पदार्थों को अवशोषित करता है, क्रिस्टल बना लेता है और कुछ पदार्थ इसके दूसरे सिरे से बाहर आहार नाल में खुला होता है, निकलते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटों में यूरिक अम्ल अस्थायी रूप से संचित होता है किसमें? यूरिक अम्ल अस्थायी रूप से किसमें संचित होता है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, वसा पिंडकों में। वसा पिंडकों में संचित होता है। आपको बताते चलें कि कीटों में वसाकाय या वसा पिंडकों में यूरेट कोशिकाएं पाई जाती हैं, यूरेट कोशिकाएं, और ये कोशिकाएं हीमोलिम्फ से नाइट्रोजन युक्त पदार्थों को प्राप्त करती हैं और उन्हें यूरिक अम्ल के रूप में अस्थायी रूप से संचित कर देती हैं, इकट्ठा कर देती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉम्बेक्स मोरी किस वर्ग के अंतर्गत आता है? बॉम्बेक्स मोरी का वर्ग बताना है तो इसमें ऑप्शन कोई भी नहीं सही है, यानी कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जो बॉम्बेक्स मोरी का वर्ग है। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें आंसर सही होगा डी, कोई नहीं। आपको बता दें कि बॉम्बेक्स मोरी को सामान्य रूप से सिल्क वर्म कहा जाता है या सिल्क मॉथ कहा जाता है, एक प्रकार का मॉथ होता है, और इसका वर्ग कीट है, यानी ये कीट वर्ग का होता है और ऑर्डर या क्रम कह लीजिए लेपिडोप्टेरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉकरोच की कोलेट्रल ग्रंथियों का कार्य है। कॉकरोच की कोलेट्रल ग्रंथियों का कार्य क्या होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, कोकून निर्माण। कॉकरोच की जो कोलेट्रल ग्रंथियां होती हैं ये कोकून का निर्माण करती हैं। आपको बताते चलें कि निषेचन के बाद इन ग्रंथियों द्वारा स्रावित पदार्थ से निषेचित अंडे के चारों तरफ एक खोल बन जाता है। यानी जब निषेचन हो जाता है, निषेचन के बाद इन ग्रंथियों से एक पदार्थ स्रावित होता है जिससे निषेचित अंडे के चारों तरफ एक खोल बन जाता है और उसी संरचना को कोकून कहा जाता है या ऊथीका कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहद की मक्खी में वैगल नृत्य का अर्थ है। शहद की जो मक्खी होती है उसमें वैगल नृत्य का क्या अर्थ होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा बी, संदेश पहुंचाने का कार्य होता है। संदेश पहुंचाने का। आपको बताते चलें कि शहद की मक्खी को अंग्रेजी में हनी बी कहा जाता है। शहद की मक्खियों का नृत्य उनकी भाषा होती है जिसके माध्यम से ये संदेश पहुंचाती हैं और ये संदेश भोजन के स्रोत को बताने के लिए होता है। यदि स्रोत नजदीक है तो गोलाकार नृत्य होता है, राउंड डांस अगर हुआ तो स्रोत नजदीक है, और यदि दूर है तो वैगल नृत्य होता है या दुम अभिदोलन नृत्य होता है, यानी कि टेल वैगिंग डांस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुम अभिदोलन नृत्य किसकी भाषा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, मधुमक्खी की। टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खियों में विशेष प्रकार के नाच का उद्देश्य है। विशेष प्रकार के नाच का क्या उद्देश्य होता है? टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका ऑप्शन सही होगा बी, भोजन के स्रोत की सूचना देना विशेष प्रकार के नाच का उद्देश्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिल्क वर्म की कोकून निर्माण के बाद की प्रक्रिया है। सिल्क वर्म के जो कोकून निर्माण हो जाता है तो उसके बाद की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ऑप्शन सही होगा इसमें से बी, स्टिफलिंग। स्टिफलिंग कहा जाता है। आपको बताते चलें कि सिल्क वर्म में कोकून निर्माण के बाद कोकून को गर्म जल या ओवन में रखा जाता है और जिसके अंदर का प्यूपा मर जाता है। जब गर्म जल में रखते हैं तो क्या होता है, जो प्यूपा होता है वो मर जाता है और इस प्रक्रिया को ही स्टिफलिंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू मक्खी का लार्वा कहलाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन कौन सा सही होगा जल्दी से सोचो और बताइए। टीजीटी 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था कि घरेलू मक्खी का लार्वा कहलाता है। आंसर सही होगा सी, मैगॉट। मैगॉट घरेलू मक्खी का लार्वा कहलाता है या ग्रब भी कहा जाता है, ग्रब। और यह सफेद मुलायम सिलेंडर के आकार का होता है, पाद विहीन होता है, यानी पाद इसमें नहीं होते हैं, इसमें सिर का भाग भी दिखाई नहीं देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटों में दो जोड़ी पंख और तीन जोड़ी वक्षीय पाद होते हैं, परंतु निम्नलिखित में से एक के लिए यह परिभाषा सही नहीं बैठती है। यानी इनमें से कोई एक ऐसा जंतु है, कीट है जिसमें ये नहीं होता है कि दो जोड़ी पंख और तीन जोड़ी वक्षीय पाद जो बताया गया है। तो ऑप्शन इसमें से कौन सा सही होगा? टीजीटी 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर सही होगा सी, मच्छर। यानी मच्छर इसमें सही नहीं बैठता है, क्योंकि मच्छर में तीन जोड़ी वक्षीय पाद तो होते हैं लेकिन पंख केवल एक ही जोड़ी होती है, जबकि प्रश्न में कहा गया कि दो जोड़ी पंख और तीन जोड़ी वक्षीय पाद, तो मच्छर में वक्षीय पाद तीन जोड़ी हो गए लेकिन पंख केवल एक जोड़ी होता है, इसलिए ऑप्शन इसमें सही होगा सी वाला मच्छर। और दूसरी जोड़ी के जो पंख होते हैं मच्छर में वो वेंसलर के रूप में रूपांतरित हो जाते हैं।